अदरक से बनी ये क्रीम Botox और फेस लिफ्टिंग ट्रीटमेंट से हंड्रेड टाइम्स बेटर है। जो आपकी स्किन सैगी हो जाती है, लटक जाती है, उसका मैं आप लोगों के साथ हल लेके आई हूँ आज की वीडियो में। तो आप लोगों के लिए एक बहुत ही मैजिकल क्रीम बनाना सिखाऊंगी। ये आपके स्किन से wrinkles को रिमूव करेगी, आपकी स्किन को बहुत ही अच्छे तरीके से ब्राइट करेगी, साथ ही साथ आपकी स्किन पर कोलेजन की इलास्टिसिटी को बढ़ाएगी, जिससे आपके न्यू सेल्स जो हैं स्किन सेल्स वो रीजनरेट होंगे और आपकी स्किन अच्छी टाइट होगी। Hey guys, welcome back to our YouTube channel Life with Alina Aiza में आपका बहुत सारा वेलकम है। तो आज मैं आप लोगों के साथ एक बहुत ही ज़बरदस्त सी रेमेडी लेके आई हूँ। अगर आप लोग चैनल पर न्यू हैं तो सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि इसी तरह की आने वाली इंफॉर्मेटिव वीडियोस आप तक पहुँच सके। आज की जो वीडियो है ना, जो बेसिकली रेमेडी है, वो बहुत ही ज़्यादा ज़बरदस्त होने वाली है 40 प्लस लोगों के लिए, क्योंकि जो चेहरे की झुर्रियाँ आ जाती हैं, जो आपकी स्किन सैगी हो जाती है, लटक जाती है, उसका मैं आप लोगों के साथ हल लेके आई हूँ आज की वीडियो में। तो आप लोगों के लिए एक बहुत ही मैजिकल क्रीम बनाना सिखाऊंगी मैं। आप लोगों ने करना बस ये है कि वीडियो को पूरा देखना है एंड तक। आज की क्रीम का इंग्रेडिएंट है वो बेसिकली अदरक है। अदरक से बनी ये क्रीम Botox और फेस लिफ्टिंग ट्रीटमेंट से हंड्रेड टाइम्स बेटर है। तो आप देखेंगे कि एक इंग्रेडिएंट जो कि मेन इसका मैजिकल इंग्रेडिएंट है अदरक, वो आपके फेस को पर Botox की तरह का कैसे इफेक्ट लेके आ सकता है। सबसे पहले मैं आपको बताती चलूं कि Botox लिफ्टिंग ट्रीटमेंट होता क्या है। बेसिकली ये ट्रीटमेंट 40 प्लस लोग कराते हैं जिनकी स्किन जो है ना वो लटक जाती है, यानी कि स्किन सैगी हो जाती है, और साथ ही साथ जो अपने wrinkles रिमूव करना चाहते हैं, fine lines को हटवाना चाहते हैं, वो ये ट्रीटमेंट कराते हैं। ये ट्रीटमेंट बहुत ज़्यादा एक्सपेंसिव होता है और साथ ही साथ पेनफुल भी बहुत ज़्यादा होता है। और दूसरी बात, ये ट्रीटमेंट आप इतने ज़्यादा पैसों में कराने के बाद आपकी स्किन पर ये एट टू नाइन मंथ्स तक वर्क करता है। उसके बाद आपकी स्किन अगेन वैसी ही हो जाती है जैसे पहले थी। और दूसरी बात ये है कि ये ट्रीटमेंट जो है ना, ये आपकी स्किन के लिए बहुत ज़्यादा हार्मफुल है, इसके बेतहाशा साइड इफ़ेक्ट्स हैं। आज की जो क्रीम मैं आपको बताने लगी हूँ जो कि अदरक से बनेगी, सबसे पहले तो वो बहुत ही ज़्यादा अफोर्डेबल होगी। दूसरी बात, वो आपकी स्किन को बहुत ही ज़्यादा टाइट कर देगी और इसके अंदर ये जो मैजिकल इंग्रेडिएंट अदरक है ना, ये आपकी स्किन पर मैजिकली वर्क करेगा। तो आज की वीडियो में जो रेमेडी मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ उसके कुछ बेनिफिट्स की बात कर लेते हैं। ये आपके स्किन से wrinkles को रिमूव करेगी, आपकी स्किन को बहुत ही अच्छे तरीके से ब्राइट करेगी, साथ ही साथ आपकी स्किन पर कोलेजन की इलास्टिसिटी को बढ़ाएगी, जिससे आपके न्यू सेल रीजनरेट होंगे और आपकी स्किन अच्छी टाइट होगी। इस क्रीम से मैं आप लोगों को हंड्रेड परसेंट कह सकती हूँ कि अगर आप लोग चालीस पचास साल के हैं ना, तो आप कम से कम जो है ना बीस से पच्चीस साल के दिखने लग जाएंगे अगर आप उसको उसी तरीके से यूज करेंगे जिस तरीके से मैं बताऊंगी। आपने करना यह है कि अदरक का एक टुकड़ा लेना है, उसकी क्रीम बनानी है और अपनी स्किन पर सात दिनों तक अप्लाई करनी है। उसके बाद आपकी स्किन बहुत ही ज्यादा यंग दिखेगी, ग्लोई होगी, ग्लासी स्किन हो जाएगी, साथ ही साथ जितने भी wrinkles, फाइन लाइन और सैगी स्किन के इश्यूज होंगे वो सारे रिजॉल्व हो जाएंगे। यानी कि ये जो अदरक क्रीम है ना, ये आपकी स्किन पर Botox की तरह का वर्क करेगी। सबसे पहले Botox लिफ्टिंग क्रीम बनाने के लिए जो आपकी स्किन से झुर्रियां ख़त्म करेगी, साथ ही साथ सैगी स्किन को टाइट कर देगी। आपको चाहिए अदरक, आप लोग ले सकते हैं थोड़ा बड़े साइज़ का अदरक। मेरे पास के छोटा अदरक था तो मैंने इसके दो पीसेस ले लिए हैं। आपने सबसे पहले करना यह है कि इसका अच्छे तरीके से इसको पील कर लेना है, इसका छिलका रिमूव कर लेना है। तो मैं भी इसका छिलका रिमूव करती हूँ। तो आपने अच्छे तरीके से, जिस तरीके से मैं कर रही हूँ, आपने पील कर लेना है अदरक को। ये आप अभी देख सकते हैं इसका जूस निकलना स्टार्ट हो गया। इसको अच्छे तरीके से आपने इसका जो इसका जो भी डर्ट होगी ना, क्योंकि अदरक जो है वो ज़मीन में उगता है, मिट्टी में उगता है, तो इसके अंदर जो है ना मिट्टी साइड्स पे फंसी होती है। तो आपने अच्छे तरीके से इसका छिलका जो है ना वो रिमूव कर देना है। इसे पील करने के बाद अब इसको हम कर देंगे ग्रेट। आप लोग इसको छोटे छोटे क्यूब्स करके ग्राइंडर मशीन होती है उससे भी इसका जूस निकाल सकते हैं, बट मैं क्विक सा आपको चीज़ बता रही हूँ कि आपने ग्रेटर लेना, उससे इसको अच्छे तरीके से ग्रेट कर लेना है। गाइस यहाँ पे मैंने अदरक को अच्छे तरीके से ग्रेट कर लिया। अब मैं इसका जूस एक्सट्रैक्ट कर लूंगी इससे। गाइस यहाँ पर हमारा three to four tablespoon जो है ना अदरक का जूस रेडी हो चुका है। अब हम इसमें ऐड करेंगे नेक्स्ट इंग्रेडिएंट जो है कॉर्नफ्लोर। कॉर्नफ्लोर के बेतहाशा बेनिफिट हैं। अगर आप गूगल पर लिख के सर्च करेंगे तो आपको पता चलेगा ये आपकी स्किन को ब्राइट करता है, wrinkles रिमूव करता है, आपकी स्किन को टाइट करता है और साथ ही साथ आपकी स्किन पर बड़ा अच्छा ग्लो लेके आता है। तो ये बहुत ही ज़्यादा बेनिफिट्स हैं इसके। आपने वन tablespoon जो है ना इसके अंदर, यानी कि अदरक के जूस के अंदर कॉर्नफ्लोर का डाल देना है। इसको अच्छे तरीके से आपने मिक्स कर लेना है। यहाँ पर हमने कॉर्नफ्लोर को जिंजर के जूस में अच्छे तरीके से मिक्स कर लिया है। अब नेक्स्ट स्टेप हमने इसको लाइट फ्लेम पर पकाना है।
अब हमने इसको चूल्हे पर रख दिया और अब मैं इसको जो है ना मीडियम फ्लेम पर, बल्कि दम वाली आंच पर दो से तीन मिनट तक पकाऊंगी। ये इस तरीके से क्रीम की फॉर्म में आना स्टार्ट हो जाएगा। आपने इसको साथ साथ मिक्स करते रहना है ताकि इसमें पानी ना बचे और ये बिल्कुल क्रीम की फॉर्म में आ जाए। तो यहाँ पर ये ऑलमोस्ट क्रीम की फॉर्म में आ चुका है। तो अब हम फ्लेम को ऑफ कर देंगे।
यहाँ पर ये एक थिक सी क्रीम की फॉर्म में आ चुका है जूस। अब नेक्स्ट स्टेप हम इसमें ऐड करेंगे एलोवेरा जेल।
आप लोग जो है वो कोई भी यानी कि मार्केट वाला एलोवेरा भी ले सकते हैं और अपने घर के प्लांट का भी ले सकते हैं। अगर तो आपके पास प्लांट वाली ऑप्शन नहीं है तो आप लोग मार्केट का एलोवेरा जेल ले सकते हैं। एलोवेरा के बेतहाशा बेनिफिट हैं, ये आपकी स्किन को टाइट करता है, wrinkles को रिमूव करता है, आपकी स्किन को ब्राइट करता है और साथ ही साथ एक बहुत क्लियर सी फॉर्म में लेके आता है। हम यहाँ पर जो है ना इसका एक बड़ा टेबल स्पून इस क्रीम के अंदर ऐड करेंगे। तो ये वन टेबल स्पून एलोवेरा को हम इसके अंदर ऐड कर देंगे और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। थोड़ा सा इशू होगा मिक्स करने में क्योंकि ये थिक हो गया और थोड़ा सा जम जाएगा, बट आपको टू टू थ्री मिनट्स लगेंगे, ये बहुत अच्छे तरीके से मिक्स हो जाएगा। इस Botox मास्क के अंदर जितने भी इंग्रेडिएंट है ना वो सारे आपके स्किन पर Botox का काम करते हैं, इसीलिए ये क्रीम मैं बना रही हूँ क्योंकि सारे इंग्रेडिएंट मिल के आपकी स्किन को बड़े अच्छे तरीके से Botox की तरह का ट्रीट करेंगे।
मिक्स करना है आपने
एलोवेरा जेल को इसके साथ। मैंने अच्छे तरीके से क्रीम को मिक्स कर लिया। अब हम इसमें ऐड करेंगे लास्ट इंग्रेडिएंट जो कि होने वाला है बादाम का तेल। आपने इसके अंदर बादाम का तेल ही ऐड करना है, कोकोनट ऑयल बिल्कुल भी ऐड नहीं करना क्योंकि सर्दियां हैं, सर्दियों में कोकोनट ऑयल जो है ना वो जम जाता है और उसके जितने भी बेनिफिट्स होते हैं ना वो कम हो जाते हैं। हमारी स्किन को बड़े अच्छे तरीके से यंग दिखाता है, ग्लो प्रोवाइड करता है, बहुत अच्छे तरीके से हमारी स्किन जो है ना वो ग्लास स्किन बन जाती है इससे। और इसके बेतहाशा बेनिफिट्स हैं, हमारी स्किन को सॉफ्ट करता है। हमने एक चम्मच जो है ना इसके अंदर बादाम का तेल डाल देना है, ये देख सकते हैं आप लोग। इसको आपने अच्छे तरीके से मिक्स करना है कि ये बिल्कुल एक क्रीम की फॉर्म में आ जाए। अगर आप लोगों का पहले जो है ना ये मास्क थोड़ा सा कस्टर्ड की तरह का जम गया होगा ना तो बादाम का तेल डालने से ना ये बिल्कुल एक क्रीम की फॉर्म में आ जाएगा। बस करना यह है कि इसको बहुत अच्छे तरीके से आपने मिक्स करना है। तो यहाँ पर हमारी ginger Botox cream जो है वो रेडी हो चुकी है। आपने इसी तरह का इसको जो है ना सेव करने के लिए कोई शीशे का बाउल ले लेना है, जैसे मैंने लिया, बिल्कुल क्लीन होना चाहिए। उसके बाद आपने इसके अंदर ये क्रीम जो है ना वो अच्छे तरीके से डालना स्टार्ट कर देनी है। इसकी एप्लीकेशन भी मैं आप लोगों को बताऊंगी, ये आपने सेवन डेज़ तक अप्लाई करनी है। उसके बाद आप इसके मैजिकल रिजल्ट्स खुद देखेंगे अपनी आंखों के सामने। यहाँ पर ये बिल्कुल एक अच्छे से नाइट क्रीम की तरह लग रही है और ये वर्क भी बिल्कुल नाइट क्रीम की तरह का करेगी। ये लोग, ये जो आप लोग पाँच सौ छः सौ की नाइट क्रीम यूज़ करते हैं ना, उसको इसके आगे बिल्कुल भूल जाएंगे आप। ये बहुत ही ज़्यादा अच्छे ब्रांड के नाइट क्रीम की तरह का काम करेगी।
तो आपने करना ये है कि जब भी इसको अप्लाई करना है ना तो रात के टाइम अप्लाई करना है। सबसे पहले आपने अपनी स्किन को अच्छे तरीके से क्लीन कर लेना है किसी भी फेस वॉश या सोप के साथ। उसके बाद आपने अपनी स्किन पर ये अच्छे तरीके से अप्लाई करके आपने सो जाना है। हल्की हल्की मसाज करनी है अप्लाई करने के बाद और उसके बाद आपने सो जाना है। अगर किसी को लगता है कि उसकी स्किन पर जिंजर सूट करे या नहीं करे तो वो लोग जो है ना वो पैच टेस्ट कर लें, यानी कि अपनी हैंड की बैक साइड पे ये क्रीम लगाएं 30 मिनट्स के लिए और उसके बाद देखें अगर उन्हें किसी किस्म की इरिटेशन या इस तरह का कुछ भी नहीं होता तो इसका मतलब है कि वो ये अप्लाई कर सकते हैं। मैं आपको अप्लाई करके भी दिखा देती हूँ। इसको अप्लाई करते ही आपके हाथ बहुत ज़्यादा सॉफ्ट हो जाएंगे, उनमें शाइन आ जाएगी। आप लोगों ने ये फेस पर अप्लाई करनी है और इसके जो है ना रिजल्ट्स मेरे साथ ज़रूर शेयर करने हैं कॉमेंट सेक्शन में। ये बहुत ही ज़्यादा मैजिकल वर्क करेगी, आपके wrinkles को रिमूव कर देगी, fine lines को रिमूव कर देगी और साथ ही साथ जो है ना ये आपकी जितने भी स्किन पर जो है ना वो सैगी स्किन हुई होगी, लटक रही होगी, ढीली होगी, उसको जो है ना बिल्कुल टाइट कर देगी। तो ये हमारी क्रीम यहाँ पर रेडी हो चुकी है, ये आप देख सकते हैं। पूरा एक जार मेरा बन चुका है। अब इस क्रीम को जो है ना मैं अच्छे तरीके से बंद कर दूंगी। किसी भी एयर टाइट कंटेनर में आपने इसको जो है ना वो स्टोर कर लेना है। मेरे पास जो थोड़ी सी लेफ्ट ओवर है मैं इसको आपको अप्लाई करके दिखा दूंगी। मैंने अपनी जहाँ भी अप्लाई करना है स्किन को अच्छे तरीके से साफ कर लिया है। उसके बाद ये क्रीम अप्लाई करनी इस तरह से है कि आपने हल्के हल्के हाथ से मसाज करनी है जिस भी पार्ट पर आपने अप्लाई करनी है। हल्के हाथ से आप मसाज करेंगे इसकी टू टू थ्री मिनट्स, उसके बाद आपने इसको छोड़ देना है। जब आप मसाज करेंगे आपकी स्किन में अच्छे तरीके से एब्जॉर्ब हो जाएगी। ये आपकी स्किन को इस तरह का सॉफ्ट दिखा रही होगी, बहुत ही ज़्यादा आपकी स्किन जो है ना वो सॉफ्ट लगेगी। ये देख सकते हैं आप लोग। सात दिनों बाद आप खुद ये दोबारा बनाएंगे क्रीम, ये मैं आपसे दावा कर सकती हूँ। तो आप लोगों को अगर ये वीडियो आज की पसंद आई हो तो आप लोग वीडियो को लाइक कर दें। ये देख सकते हैं मेरा हाथ कितना ज़्यादा सॉफ्ट लग रहा है, कितना ज़्यादा अच्छे तरीके से शाइन कर रहा है। तो यही थी आज की वीडियो। अगर आपको ये वाली रेमेडी पसंद आई हो तो आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब कर देना है, वीडियो को लाइक कर देना और साथ ही साथ शेयर कर देना अपनी फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ। मिलते हैं इसी तरह के एक और इंटरेस्टिंग और यूजफुल कंटेंट के साथ। टिल then, अल्लाह हाफिज़।